क्या आपके बच्चे भी pasta खाने के शौकीन हैं? अगर उन्हें pasta पसंद है तो ये रेसिपी उन्हें ज़रूर पसंद आएगी और आपसे हफ्ते में कम से कम पाँच दिन तो यही बनवाएंगे, क्योंकि आज मैं लेकर आई हूँ macroni pasta की बिल्कुल नई रेसिपी। बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, साथ में टेस्टी भी है और इसमें बहुत कम तेल का इस्तेमाल होगा। बनाना भी बहुत आसान है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, दूसरों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने गैस पे एक पैन रख लिया है जिसके अंदर मैं आधा कप pasta इस्तेमाल कर रही हूँ और आधा कप pasta के लिए मैं यहाँ पे इसी कप से चार कप पानी डालने। अगर आपके पास कप नहीं है तो किसी भी कटोरी से आप मेजरमेंट ले सकते हैं, जितना pasta लीजिए उसका चार गुना पानी डाल दीजिए। अब इसके अंदर मैं नमक ऐड करने वाली हूँ, सिर्फ आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। और साथ ही दो चम्मच तेल डाल देंगे। इससे क्या होगा कि जो pasta है वो आपस में चिपकेगा नहीं। अब इस pasta को हम बॉईल करने के लिए छोड़ देते हैं। गैस को ऑन कर देती हूँ, इसे ढक दीजिएगा और जब उबाल आए तो थोड़ा सा ढक्कन हटा दीजिएगा, गैस को धीमा कर दीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप सूजी। मेरे पास मोटी वाली सूजी है, अगर आपके पास बारीक वाली है तो इसे ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास मोटी वाली है, अगर आपके पास भी मोटी वाली है तो इसे हम पीस के बारीक कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे पीस लेती हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एकदम बारीक हो गई है। बारीक वाली है तो पीसने की तो ज़रूरत ही नहीं है, फिर ऐसे ही यूज़ कर लीजिएगा। यहाँ पे आधा कप ही मैं इसमें दही ऐड करने वाली हूँ। मेरा घर का जमा हुआ दही है, फ्रेश दही का इस्तेमाल करें, खट्टा ना हो क्योंकि खट्टे से किसी भी रेसिपी का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे दही के साथ। अब इसके अंदर हम पानी मिलाएंगे। तो यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप, ये आधा कप है, इसका भी मैंने आधा लिया है, वन फोर्थ कप पानी लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी मिला देंगे। तो अभी मैंने थोड़ा सा मिलाया है, बाकी पानी भी मैं इसमें यूज़ कर लूँगी। तो टोटल वन फोर्थ कप यहाँ पे पानी का इस्तेमाल हुआ है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स वगैरह ना हो। अब मैं आपको बैटर की कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूँ किस तरह की होनी चाहिए। चलिए चम्मच से दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, मीडियम कंसिस्टेंसी है, ना बहुत गाढ़ा है ना बहुत पतला है। इसी तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ज़्यादा पतला भी मत करिएगा, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अब इसे हम ढककर छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए, तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं।
यहाँ पे जो pasta है ये अभी पूरी तरीके से बॉईल नहीं हुआ है, हल्की हल्की सी कसर बाकी है। तो इस टाइम पे मैं क्या करने वाली हूँ, इसके अंदर डालूँगी स्वीट कॉर्न। आप चाहे तो स्टार्टिंग में भी डाल सकते हैं, बट मैंने, मुझे याद नहीं था इसलिए मैंने बाद में डाला है। दो चम्मच स्वीट कॉर्न डाल देंगे, पाँच मिनट के लिए इसे और उबालने देंगे, उबलने देंगे। उबलने के बाद ये देखिए हमारा स्वीट कॉर्न भी गल गया है और pasta भी बहुत अच्छे से बॉयल हो गया। अब इसे छान लेंगे और pasta और स्वीट कॉर्न को अलग रख लेंगे छान के। अब यहाँ पे गैस पे मैंने एक पैन रखा है जिसके अंदर मैं दो चम्मच तेल डालूँगी। बहुत ज़्यादा इस रेसिपी में तेल का यूज़ नहीं होता है, तो यहाँ पे तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। इसके बाद एक प्याज लेंगे बारीक काट के, ये ऐड कर देंगे। इसे हल्का हल्का सा फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है सब्जियों को। आ, थोड़ा सा क्रंच रहना चाहिए सब्जियों में, तभी अच्छा टेस्ट आता है। तो हल्का सा मैं प्याज को फ्राई कर लेती हूँ और इसमें अभी मैं और भी सब्जियाँ ऐड करने वाली हूँ, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो अगली चीज़ जो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ वो है शिमला मिर्च। इसे भी मैंने छोटा छोटा काट लिया है, ये भी ऐड कर देंगे। इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। साथ ही मैं यहाँ पे तीसरी चीज़ जो ऐड कर रही हूँ वो है मशरूम। आप इसके अंदर गाजर भी डाल सकते हैं, आप इसके अंदर हल्के से बीन्स भी डाल सकते हैं, बारीक काट के। बीन्स जल्दी गलते नहीं हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा बारीक आपको काटना पड़ेगा। बीन्स नहीं बच्चे पसंद करते तो स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे मशरूम डाला है, बॉइल्ड मटर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अभी तो गर्मियाँ हैं, मटर का सीज़न नहीं है, सर्दियों में बना रहे हैं तो सर्दियों में मटर इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हल्का सा मैं इसमें अब नमक ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना है। इसे इस तरह से हल्का सा फ्राई कर लेंगे, सब्जियों को थोड़ा सा क्रंची रखना है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स आपके पास नहीं है तो आप इसमें हल्की सी लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ पे पिज़्ज़ा सीजनिंग ऐड कर रही हूँ। पिज़्ज़ा सीजनिंग आपके पास नहीं है तो हल्का सा चाट मसाला ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अब इसके अंदर जो pasta और स्वीट कॉर्न हमने छान के रखा हुआ था वो ऐड कर देंगे। इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे सब्जियों के साथ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो थोड़ा सा pasta को भूनना ज़रूरी है, फ्राई करना ज़रूरी है तेल में, तभी इसमें टेस्ट अच्छा आता है। तो इस तरह से मिक्स करेंगे। अब अगली चीज़ जो मैं इसमें डाल रही हूँ, दो चम्मच यहाँ पे मैं टोमेटो केचप डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें पिज़्ज़ा सॉस भी डाल सकते हैं, चिली सॉस भी डाल सकते हैं, जैसा टेस्ट आपको पसंद हो। केचप सभी सभी के घर में आसानी से मिल जाती है, तो मैंने यहाँ पे केचप का इस्तेमाल किया। बहुत ज़्यादा केचप नहीं यूज़ करने, सिर्फ दो चम्मच जो घर का चम्मच होता है उसे दो चम्मच मैंने केचप इसमें ऐड की है। अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि हमारा pasta अच्छे से मसालों में पक जाए और इसका, इसके अंदर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा सुखा भी लेंगे। तो यहाँ पे हमारा pasta रेडी है। आप चाहे तो ऐसे भी बच्चों को खाने के लिए दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है बच्चों को। बट हम क्योंकि दूसरी रेसिपी बना रहे हैं तो चलिए इसे साइड में रखते हैं। यहाँ पे सूजी चेक कर लेते हैं। जो सूजी है काफ़ी अच्छे से फूल गई है और इस तरह का जो कंसिस्टेंसी है, मीडियम है इसकी, इसमें कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हल्का सा मैं नमक ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का ही नमक ऐड करेंगे। हल्की सी मैं यहाँ पे लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ क्योंकि बच्चे ज़्यादा तीखा खाते नहीं हैं। और हल्का सा मैं यहाँ पे चाट मसाला ऐड करूँगी, जिससे कि काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा इस रेसिपी में। तो चलिए यहाँ पे इसे मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें एक चीज़ और ऐड करनी बाकी है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो चुटकी खाने वाला सोडा, जिसे बेकिंग सोडा बोला जाता है, ये ऐड करना है। और इसे अच्छे से हैंड विस्क से इस तरह से मिक्स कर लेना है, क्योंकि कई बार क्या होता है सोडा कहीं कहीं मिक्स हो जाता है, कहीं पे रह जाता है, तो फिर नाश्ता आपका ख़राब हो जाएगा और सोडे का टेस्ट भी आने लगेगा। तो इसलिए मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, अच्छे से मिक्स करिए। यहाँ पे मैंने एक अप्पे पैन लिया है और इस तरह से ऑयल से हल्का हल्का सा इसके जो होल्स हैं, जिसके जो इसके गड्ढे हैं, उन्हें हम क्या करेंगे, ग्रीस कर लेंगे। और उसके बाद जो बैटर हमने बनाया है वो हल्का हल्का सा इसमें इस तरह से डाल देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं फिल करना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा जैसे मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। गैस अभी बंद है, गैस को मैंने अभी ऑन नहीं किया है। बस इस तरह से हल्का हल्का सा बैटर सारे में फिल कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने बैटर फिल कर लिया है। अब क्या करना है, जो हमने pasta बना के रखा है वो थोड़ा थोड़ा सा pasta इसके ऊपर हम इस तरह से रखते जाएंगे। ये देखिए, बहुत ज़्यादा फिल नहीं करना, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। तो थोड़ा थोड़ा pasta इस तरह से इसके अंदर रखते जाइए। तो यहाँ पे मैंने pasta पूरे में फिल कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसके ऊपर जो बचा हुआ सूजी का बैटर है वो थोड़ा थोड़ा इस तरह से डालते जाएंगे। इसे पूरा कवर करना है और इतना मत भरिएगा कि ये बाहर फ्लो करने लगे। इस तरह से हल्का हल्का डालेंगे जिससे कि पूरा ऊपर से कवर हो जाए। इससे ज़्यादा नहीं डालना, ध्यान से डालिएगा। तो मैं पूरे में इस तरह से इसे डाल देती हूँ, पूरा कवर कर लेती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे पूरा अच्छे से कवर कर लिया है। हल्का सा, बहुत ही मामूली सा हल्का सा तेल डाला है ऊपर से ताकि ये चिपके नहीं, और इसे ढककर छोड़ देंगे। थोड़ी देर बाद चेक करेंगे, पाँच मिनट के बाद। तो इस तरह से जब पलटेंगे तो ये एक साइड से बहुत अच्छे से सिक चुका होगा। तो इस तरह से आपको इसे पलटना है। तो यहाँ पे मैंने सारे अप्पे पलट लिए हैं, हल्का सा ऊपर से भी ऑयल से ग्रीस कर देंगे और दोनों साइड से इस तरह से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें पका लेंगे। अब ये हमारे अप्पे तैयार हैं, बिल्कुल नए स्टाइल के। बहुत कम तेल में बना है ये नाश्ता और बहुत ही लाजवाब लगता है। इस तरह से आप इन्हें बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, इवनिंग स्नैक में भी बना सकते हैं, बहुत ही कमाल के लगते हैं। बस इस तो यहाँ पे हमारे सारे अप्पे तैयार है। इसे सर्व करेंगे केचप के साथ, बहुत ही लाजवाब लगते हैं, बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं। और एक पीस मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ अंदर से कैसा लग रहा है। ये देखिए, ऊपर से अप्पे का टेस्ट और अंदर से pasta का टेस्ट, बिल्कुल यूनिक रेसिपी है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और लिख के बताइएगा कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।